हाई एवरिवन आज की वीडियो लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे आइडियल्स ओके तो जिस तरह से ग्रूप के अंदर नॉर्मल सब ग्रूप होते थे और इन normal subgroup से हम बनाते थे quotient group आपको याद होगा इनसे हम बनाते थे quotient group उसी तरह से ring के अंदर होते हैं ideals और इन ideals से हम बनाते हैं quotient ring यानि कि कहने का मतलब यह है कि जो normal subgroup काम करता था group में वही चीज ideals काम करते हैं ring में तो ideals को देखने के लिए पहले हमें दो चीज़े देखने पड़ेंगी पहला right ideal और दूसरा left ideal तो right ideal होता क्या है right ideal जो है एक subset है r का r का यानि कि उस ring का एक subset है और कैसा subset है एक non empty subset है अगर ये subset दो condition को satisfy करे पहला कि अगर मैं इस subset से दो element लेती हूँ अगर मैंने a और b s से ले लिए और ये imply करे कि जो a minus b है वो भी s में जाए और दूसरा ये कि मैं एक element लूँ s से और एक element लूँ उस ring से और ये imply करे कि जो a r है वो s में जाए for all a belongs to s and r belongs to r तब मैं कहूंगी कि ये जो s है वो एक right ideal है तो right ideal के लिए मुझे दो condition देखनी है पहला ये कि वो non empty होना चाहिए एक non empty subset होना चाहिए r का दूसरा ये कि अगर मैं उससे दो element लेती हूँ एक a और b s से लेती हूँ और ये imply करे कि जो a minus b belong अगर a minus b जो है वो s में जाता है कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर s जो है plus के साथ subgroup बनाता है दूसरी condition ये कि अगर मैं a s से लूँ और r r से लूँ और ये imply करे कि a r भी s में जाए देखे मैंने r को कहां से operate किया है right hand side से इसलिए इसको right ideal कहते है तो अगर मैं r को जो है a के right side से operate करूँ और वो जो a r है वो भी s में जाए तो हम इस s को क्या कहते है right ideal अब इसी चीज़ को देखते हैं कि left ideal में क्या definition आएगी तो पहला वही कि वो जो है वो non empty होना चाहिए दूसरा यह कि अगर मैं a और b s से लूँ तो यह imply करना चाहिए कि s जो है वो क्या है sub group है याने कि a minus b जो है वो s में belong करता है दूसरा यह कि अगर मैं a s से लूँ और r r से लूँ तो यह imply करें कि जो r a है वो किस में जाए s में जाए ओकि तो यहाँ पर मैंने r को जो है a के left hand side से operate किया है और यह सारे a belongs to r और r belongs to r के लिए true होना चाहिए ओकि तो एक और चीज़ यहाँ पर मैंने s sub group क्यों का क्योंकि हमने एक theorem पड़ा था कि अगर a और b मैं h से लेती हूं और यह imply करें कि जो a b inverse है यह भी h में जाए तो इसका मतलब यह क्या कि जो यह h है यह sub group है राइट क्योंकि यहाँ पर binary operation प्लस है तो इसका क्या मतलब होगा a और b inverse याने कि b का additive inverse तो वो क्या होता है minus b क्योंकि binary operation प्लस है तो a plus minus b यह किस में belong करना चाहिए h में याने कि a minus b belongs to h तो यह जो condition है वो यहाँ पर लगाई है क्योंकि हम s को बता रहे हैं कि वो क्या होना चाहिए subgroup होना चाहिए तो अगर हमारे पास कोई भी एक ऐसा subset दिया जाता है उस ring का तो हमें सिफ दो चीज़ें देखनी होती है number one कि क्या वो subgroup बनाता है क्या याने कि a minus b s में है या नहीं दूसरा यह कि क्या a r s में है या नहीं या फिर r a s में है या नहीं तो यह हुआ right ideal और यह हुआ left ideal तो बात यह है कि ideal क्या है ओके so what is ideal तो ideal की definition यह है पहली वही कि अगर मैं s से दो element लेती हूँ तो यह imply करना चाहिए कि जो a minus b है वो भी s में जाए दूसरा यह कि अगर मैं a s से लेती हूँ और r r से लेती हूँ तो यह imply करना चाहिए कि जो a a r और r a है याने कि a r और r a है यह दोनों जो है s में बिलॉंग करने चाहिए for all a belongs to s और r belongs to r तो कहने का मतलब यह है कि ideal वो होता है जो right ideal भी है और left ideal भी है कोई s अगर वो right ideal भी है और left ideal भी है तो हम उसे ideal कहते हैं तो ideal में यह दोनों condition आ जाती है अब कुछ observation करते हैं यह तो normally एक रिंग की बात हुई अगर रिंग जो है वो commutative हुआ तो क्या अगर commutative रिंग हुआ तो क्या कि मल्टिप्लिकेशन के respect में r के सारे element क्या करते हैं कम्यूट करते हैं तो अगर मैं कोई s लेती हूं subset r का एक non empty subset लेती हूं और उसमें जो है जो है वो commutative ring है इसका मतलब क्या कि a r किसके बराबर होगा और s के बराबर होगा तो इसका मतलब यह है क्यूंकि a r जो है वो s में belong करता है तो यह imply करेगा जो sorry यहां पर आएगा तो जो आर ए है वो भी s में belong करेगा right इसका मतलब यह है कि अगर ring commutative हुई तो उसका जो right ideal होगा वो left ideal भी होगा ओके यह मैंने क्या लिया था यह एक right ideal लिया था क्योंकि R को मैंने A से जो है right hand side से operate किया और क्योंकि R की commutativity की वजह से A R जो हो आरे के बराबर है तो यह दोनों बराबर है इसका मतलब आरे भी S में जाएगा इसका मतलब क्या है कि S जो था वो right ideal था और commutativity की वजह से वो left ideal भी हो गया इसका मतलब यह कि commutative ring में जो है right ideal जो है left ideal के बराबर ही होते हैं ओके second observation यह कि अगर R जो है ऐसे ring है जिसके पास unity element है ओके और मान लिया कि वो जो unity element है जिसको हम one से denote करते हैं यह जो one है यह एस में भी बिलॉंग कर गया ओके एस में जो की ideal है अभी अगर वन जो है एस में बिलॉंग किया तो second property के हिसाब से अगर मैं one ऐसे लेती हूं और आर जो है वो आर से लेती हूं तो इसका मतलब क्या कि यह जो है और कोई arbitrary element था यानि कि हर आर जो है वो एस में गया इसका मतलब क्या कि पूरा का पूरा एस जो है वो आर के बराबर हो गया यानि कि वो जो ideal है वो पूरी की पूरी रिंग बन जाएगी कब जब उस ideal के पास one होगा ओके तो यह कुछ observation थी अब कुछ example देखते हैं ओके तो example यह है कि मान लिया मैं एक ring लेती हूं ओके और ring क्या है मेरी एक two by two की matrix है ओके two by two की matrix है a b c d जहां पर जो यह a b c d है यह सारे किसके element है a b c d यह किसी field के element है ओके हम फिलाल के लिए आर ले ले लेते हैं ओके यान कि real number के element बनाये है मैंने इसमें मैं इस आर का एक subset लेती हूं s जिसके अंदर element है zero zero और मान लिया ef ओके याने कि जो पहला कॉलम है उसके दोनों element zero है और दूसरे कॉलम में जो है कोई non zero element है ef ओके या फिर यह zero भी हो सकते हैं तो मुझे यह चेक करना है कि यह जो s है यह किस type का ideal है यह right ideal है कि left ideal है कि पुरकपुरा ideal है याने कि अगर यह right ideal भी हो गया और left ideal भी होगा तो इसका मतलब यह ideal बन जाएगा तो चेक करते हैं तो पहली बात मुझे क्या करना पड़ेगा कि क्या यह subgroup है याने कि अगर मैं a b दो element लेती हूं s से तो क्या यह imply करता है कि a minus b belongs to s तो यहाँ पर a और b क्या है a और b matrix है ओके तो मैं दो element लेके चलती हूं s से एक ले लिया मैंने 00 और एक को मान लेती हूं e1 f1 यह एक element है दूसरा element लेती हूं 00 e2 f2 और मुझे देखना है कि क्या 0 e1 0 f1 minus 00 e2 f2 क्या s में भिलॉंग करेगा यह ने तो इसका answer क्या आएगा 0-0 is 0 0-0 is 0 यह आएगा e1-e2 और यह क्या आएगा f1-f2 ओके तो यह नहीं कि फिर से जी किस टाइप की matrix बन गई एस टाइप की जहां पर पहला जो कॉलम है वह 0 है दूसरा जो कॉलम है e1-e2 क्योंकि e1 भी एक रियल नंबर है e2 भी एक रियल नंबर है दोनों का जो माइनस आएगा वो भी एक रियल नंबर ही आएगा इसका मतलब यह भी किस में बिलॉंग किया s में बिलॉंग किया इसका मतलब जो है s जो हो subgroup है ओके या फिर पहली condition उसने satisfy कर दी second मुझे यह देखना है कि अगर मैं एक element s से लूँ दूसरा जो है वो r से लूँ तो क्या यह imply करेगा कि ar s में बिलॉंग करता है या भी नहीं कि ar याने कि क्या यह right ideal है कि नहीं है okay so let's see मैंने एक लिया मुझे पहले a लेना है याने कि 0 e 0 f और दूसरा element लेना है मुझे r से r से याने कि a b c d ले लेते हैं so a b c d इन दोनों का product तो matrix की product करनी हमें आती है okay so यह आएगा 0 into a तो e dot c right okay next is 0 e into b d याने कि यह आएगा e dot d next is 0 और f को मुझे multiply करना है a और c याने कि f dot c और यह आएगा f dot d alright so इसका मतलब क्या हुआ कि मेरा जो पहला column है वो 0 नहीं आया okay किसी special case में यह 0 आ सकता है लेकिन हमेशा नहीं आ रहा है इसका मतलब यह है कि यह s में belong नहीं कर रहा है इसका मतलब क्या कि यह right ideal नहीं है तो एक चीज तो हो गई कि इसकी possibility जो ideal होने की थी वो यहाँ पर खतम हो गई यानि कि ideal नहीं बना सकता तो हम देखते हैं कि क्या यह left ideal बनाता है या नहीं आता है तो क्या यह left ideal है या नहीं यह chicken ओके तो पहला आएगा ABCD A B C D दूसरा आएगा 0 E 0 F ओके और matrix multiplication यानि की पहली रो पहला column तो इस जीरो पहली रो दूसरा column यानि की A E plus B F और second row first column यानि की 0 and second row second column is E C plus D F ओके और यह साफ साफ दिख रहा है कि यह S में जाएगा क्योंकि इसका पहला column हमेशा 0 आएगा तो यह किस में belong कर गया है S में इसका मतलब यह है कि इस तरह की जो matrix है जो इसका subset था वो क्या है वो बनाता है left ideal ओके वो right ideal नहीं बनाता है तो यह एक example था जिस तरह से आप यह देख सकते हो कि जो हमने subset लिया है ring का कि वो right ideal बनाता है left ideal बनाता है अगर वो दोनों बनाता है तो वो ideal बन जाएगा तो यह method है कि किस तरह से आपको check करना आपको सिफ दो condition देखनी होती है पहला यह कि अगर आप दो element S से लेते हो क्या वो a-b s में जाता है या नहीं और दूसरा यह कि अगर a-s से लेते हो और r से लेते हो तो क्या यह imply करता है कि ar-s में जाता है या फिर R.A.S. में जाता है या फिर नहीं तो यह example है मेरा एक सवाल है तो वापस से उसी page पे आ जाते हैं और सवाल यह है कि क्या ideal subring होता है या नहीं क्या हर ideal यहाँ पे लिखते हूँ क्या हर ideal subring होता है या फिर नहीं तो यह question है तो सबसे पहले यह देख लेते हैं कि कोई S जो है वो subring का बनाता था subring के लिए मैं दो condition देखनी होती थी एक यह कि अगर A, B S से लेती हूँ और यह imply करे कि जो A-B है वो S में जाए और दूसरा यह कि अगर मैं A, B S से लेती हूँ और यह imply करे कि जो A, B है वो S में चला जाए तो हम कहते थे कि यह जो S है यह subring है उस ring की तो सवाल यह है कि क्या ideal subring होता है या फिर नहीं तो definition देख लेते हैं पहला कहता है कि अगर A, B मैं S से लेती हूँ तो A-B, B, S में जाएगा जो कि similar है, जो कि same है subring की पहली condition से तो याने की पहली condition true हो गई, दूसरा यह कहता है कि अगर मैं A, S से लूँ और एक R लेती हूँ मैं पूरी ring से, कोई भी arbitrary तो यह imply करेगा कि जो A, R है या फिर R, A है वो S में जाएगा और इसमें यह कहता था कि अगर A, S से लूँ अभी भी S से लूँ तो यह imply करेगा, जो A, B है वो S में जाएगा, तो दोनों में strong property कौन सी है दोनों में ideal की property ज़्यादा strong है, क्यों क्योंकि यहाँ पे एक element मैं S से ले रही हूँ, दूसरा जो element है, मैं पूरी ring में से कोई भी element लेती हूँ जब मैं यह कहती हूँ कि R जो है, मैंने ring से उठाया है obviously इसमें S के element भी आ जाते हैं यहाँ पे हम सिर्फ S के element की बात कर रहे हैं लेकिन यहाँ पर हम R के element की बात कर रहे हैं, जब R के element की बात करते हैं, तो उसमें S के already आ जाते हैं याने कि इस condition में यह वाली condition already आ जाती है और यह ज़्यादा strong है इस condition से, इसका मतलब यह है कि हर ideal जो है, वो sub ring होता है याने कि every ideal is sub ring अब question उल्टा है, कि क्या हर sub ring ideal होता है या फिर नहीं तो बड़ी simple सी बात है definition से ही पता चलता है कि यह जो definition है या फिर यह जो condition है, यह इससे weak है तो जरूरी नहीं है कि हर sub ring जो है, वो ideal होती है या नहीं होती है, लेकिन जब हमें इस तरह से prove करना होता है कि हर sub ring जो है, वो ideal नहीं है या फिर किसी theorem को contradict करना होता है, तो हमें एक एक्जामपल देना पड़ता है तो इसके लिए भी एक एक्जामपल देते हैं ओके तो एक रैशनल नंबर का सेट प्लस और डॉट के साथ जो है रिंग बनाता है ओके और एक और रिंग लोंगी में जहां पर इंटीजर है और प्लस और डॉट बाइनरी ऑपरेशन है होता है इसका मतलब यह है कि जो जेट प्लस डॉट है याने कि इंटीजर का जो रिंग है यह सब रिंग होता है क्यू प्लस डॉट के क्योंकि पहली बात कि यह इसका सबसेट है और दूसरा यह कि अपने आप में यह रिंग भी है तो मुझे यह चेक करना है कि यह सब तो किया इंप्लाइ करता है कि यह आइडियल है या फिर नहीं है ओके सब्रिंग या फिर आइडियल को प्रूव करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा पहली बात यह कि A minus B अगर मैं सब्सक्राइब और B मैं जेट से लेती हूँ तो कि यह इंप्लाइ करता है कि A minus B जो है वो Z का element है बिल्कुल है क्योंकि integer जो है वो अपने आप में ग्रूप बनाते हैं प्लस के साथ तो वो इस condition को पक्का फॉलो करेंगे ओके सेकेंड यह कि मैं अगर A element जो है Z से लेती हूं और दूसरा element मैं B जो है वो Q से लेती हूं क्योंकि Q हमारा जो है वो super set है तो क्या यह imply करेगा कि जो A B है वो Z में बिलॉंग करता है या फिर नहीं तो बड़े simple सी बात है सपोज मैं Z से एक element लेती हूं 5 और Q से element लेती हूं half मैंने ले लिया Q से और 5 ले लिया मैंने Z से क्योंकि Q जो है वो rational number का set है तो उसके अगर मैं 5 और one half को operate करती हूं 5.1 by 2 which is equals to 5 by 2 यह जो है integer का element नहीं है यह belong नहीं करता इसका मतलब यह है कि जो subring है वो जरूरी नहीं है वो ideal हो या फिर नहीं हो ओके तो यह concept था ideal का हर ideal जो है वो अपने आप में subring होती है ओके और next video से हम theorem देखेंगे ideal के उपड़ है ओके